आप अगर इस नोट्स को पूरी तरह से वीडियो को देखेंगे, तैयार कर लेंगे, तो आपको यूपी टेट में कोई प्रश्न ऐसा नहीं जिसके बाहर से है, क्योंकि आपके नए सिलेबस नए पैटर्न के आधार पर इस नोट्स को तैयार किया गया है। तो आइए हम एक एक करके सभी बारीकों को पढ़ते हैं। पहला हमारे सामने जो आपके सामने प्रश्न है, क्योंकि हम उन महत्वपूर्ण प्रश्नों की व्याख्या करेंगे, समय आपके कम है, इसलिए हम प्रयास करेंगे जहाँ से सबसे ज़्यादा प्रश्न आ सकते हैं। एक शब्द है पारिस्थितिकी शब्द के प्रथम प्रयोक्ता कौन है? पारिस्थितिकी शब्द के प्रथम प्रयोक्ता कौन है? तो अगर पारिस्थितिकी शब्द के प्रयोक्ता की बात करेंगे तो कार्ल रिटर है। कौन है? कार्ल रिटर। इन्होंने 1865 में पारिस्थितिकी शब्द का की बात कही थी। इन्होंने सबसे पहले शब्द का प्रयोग किया था। जबकि यदि पारिस्थितिकी के जनक पूछा जाए, इकोलॉजी के जनक पूछा जाए, तो अर्नेस्ट हैकल है। कौन है? अर्नेस्ट हैकल अठारह सौ उनहत्तर। ये सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला प्रश्न है। कौन है? अर्नेस्ट हैकल। फिर आगे बढ़ते हैं। आगे आपका है कि पारिस्थितिकी तंत्र माने इकोलॉजी सिस्टम या इकोसिस्टम के जनक कौन है? एजी टांसले। ध्यान दीजिएगा, पारिस्थितिकी तंत्र के जनक एजी टांसले हैं, जबकि पारिस्थितिकी के जनक अर्नेस्ट हैकल हैं। एजी टांसले 1935 में सबसे इन्होंने क्या किया था? पारिस्थितिकी तंत्र के जनक के रूप में स्वीकार किया जाता है। आगे देखते हैं हम लोग, पारिस्थितिकी तंत्र के पितामह ओडम को कहा जाता है। ठीक, पितामह किसे? ओडम को कहा जाता है, जबकि जनक एजी टांसले को माना जाता है। आगे देखेंगे हम लोग, भारत में पारिस्थितिकी तंत्र के जो जनक है वो प्रोफेसर कौन है? रामदेव मिश्रा है। कौन है? प्रोफेसर रामदेव मिश्रा हैं। आगे देखते हैं हम लोग, पृथ्वी का सबसे बड़ा अस्थायी परितंत्र, प्रश्न पूछा जा चुका है आपका, महासागर समुद्र। क्या है? महासागर या समुद्र है पृथ्वी का सबसे बड़ा परितंत्र है। फिर आगे अगर हम लोग देखें तो पृथ्वी का सबसे छोटा परितंत्र जल की बूंद है, जिसे नैनो परितंत्र के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? नैनो परितंत्र के नाम से जाना जाता है, जो पृथ्वी का सबसे छोटा परितंत्र है। फिर हम देखते हैं चींटी उपभोक्ता और अपघटक दोनों के अंतर्गत रखा गया, माने चींटी को उपभोक्ता और अपघटक दोनों के अंतर्गत रखा गया है। ठीक, फिर आगे देखते हैं हम लोग, कौवा, चील तथा बाज को प्रकृति का मेहतर कहा जाता है, अर्थात सफाई कर्मी भी कहे जाते हैं। कौवा, चील, बाज आदि को प्रकृति का मेहतर कहा जाता है। ठीक है, फिर हम लोग आगे देखेंगे कि किसान का मित्र केचुआ तथा सांप, केचुआ तथा सांप को किसान का मित्र कहा जाता है। ये आपके NCERT किताब के आधार पर है, ये नोट्स पूरी तरह से NCERT पे आधारित है। फिर आगे देखेंगे, समुद्र में उत्पादक होता है, फाइटोप्लैंक्टन नामक समुद्री घास जो होता है वह उत्पादक की भूमिका निभाता है। क्या है? उत्पादक होता है। फिर हम जानते हैं आयोडीन का प्रमुख स्रोत क्या है, यह भी पूछा प्रश्न है आपका। आयोडीन का प्रमुख स्रोत क्या है? तो समुद्री शैवाल जो है ये आयोडीन का प्रमुख स्रोत है। अब एक प्रश्न आप जानते हैं कि अगर पारिस्थितिकी तंत्र में ऊर्जा का 10% जो ऊर्जा का नियम किसने दिया था, यह भी प्रश्न पूछा जा चुका है आपकी परीक्षा के दृष्टिकोण से, यह महत्वपूर्ण भी है। तो लिंडेमान 1942 में 10% का नियम दिया था। माने उन्होंने कहा था कि ऊर्जा जो हस्तांतरण होता है 10% ऊर्जा हस्तांतरण होता है, बाकी 90% ऊर्जा का ह्रास हो जाता है, अर्थात वन बाई टेन ऊर्जा हस्तांतरण होता है, नाइन बाई टेन ऊर्जा का ह्रास हो जाता है। ठीक, इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और यहाँ ऑनलाइन क्लास नोट्स भी उपलब्ध है, ऊपर दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। और DurgeshSir से Facebook page, Facebook, Instagram, Twitter और टेलीग्राम ऐप पे हमारे साथ जुड़ सकते हैं। आगे देखते हैं हम लोग कि ऊर्जा का जो पिरामिड बनता है वो सदैव सीधा होता है, याद रखिएगा। ऊर्जा का जो पिरामिड होता है, देखिए सदैव क्या होता है, सीधा होता है, क्योंकि ये 10% ऊर्जा ह्रास का नियम लिंडमान ने दिया ही है। फिर हम आगे देखेंगे कि खाद्य श्रृंखला में जो ऊर्जा का प्रवाह होता है एक दिशी होता है। खाद्य श्रृंखला में जो ऊर्जा का प्रवाह होता है वह सदैव क्या होता है, एक दिशी होता है। कैसा होता है, एक दिशी होता है। फिर जबकि खाद्य जाल में ऊर्जा का जो प्रवाह होता है वो बहुदिशी होता है। खाद्य जाल में ऊर्जा का जो प्रवाह होता है वो बहुदिशी होता है। ठीक, किसमें, खाद्य जाल में। जबकि खाद्य श्रृंखला में एक दिशी और खाद्य जाल में बहुदिशी होता है। ठीक, इसको शेयर कर दीजिएगा। यह नोट आप, नोट्स आपको हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगी, जहाँ पे DurgeshSir सर्च कर आप हमारे साथ इस नोट्स को वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तथा इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और इसके लिंक में इसकी नोट्स की पीडीएफ फाइल भी आपको उपलब्ध हो जाएगी। और पूरी नोट्स के लिए ऑनलाइन उपलब्ध है नोट्स, ऑनलाइन आप ले सकते हो। उसके लिए आप 6306344367 पे कॉल करके ऑनलाइन क्लास की जानकारी ले सकते हैं। ठीक है, आगे हम लोग देखेंगे, आगे ये दिख-, आ, देखना हम लोग को कि किसी भी खाद्य श्रृंखला में सर्वाधिक उच्च पोषण प्राप्त करता है सर्वाहारी। कौन सा? सर्वाहारी। देखिए हम अगर यहाँ पास की तंत्र का अगर पिरामिड देखें, नीचे होता है उत्पादक, फिर शाकाहारी, मांसाहारी, फिर सर्वाहारी। मतलब सर्वाहारी क्या होता है, खाद्य श्रृंखला के सबसे उच्च पोषण स्तर प्राप्त करता है, शीर्ष पर होता है। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं कि श्वसन के दौरान पौधे ग्रहण करते हैं। देखिए, जब पौधे श्वसन करते हैं उस समय क्या करते हैं, जिस समय हमारे द्वारा छोड़ा गया कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस होता है वो क्या करते हैं, वो ग्रहण करते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या है, थोड़ा सा गलती से ऑक्सीजन हो गया या सी ओ टू होगा। क्या होगा, सी ओ टू। माने श्वसन के दौरान जो पेड़ पौधे होते हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन को मुक्त करते हैं। नीचे भी देखिए, प्रकाश संश्लेषण के दौरान पौधे क्या करते हैं, सी ओ टू गैस का अवशोषण करते हैं, अवशोषित करते हैं और ओ टू को मुक्त करते हैं। यहाँ पे आप जो दिया गया इसको बदल के आप सी ओ टू कर लीजिए, ऑक्सीजन की जगह यहाँ कार्बन डाइऑक्साइड कर लीजिएगा। फिर आगे हम लोग देखते हैं कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान पौधे क्या छोड़ते हैं, ऑक्सीजन छोड़ते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं या ऑक्सीजन को मुक्त करते हैं। फिर जानते हैं हम प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है केवल लाल एवं बैंगनी रंग में। प्रकाश संश्लेषण क्रिया पूछा जाने वाला प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया किस किस रंग में होती है, तो याद रखिएगा केवल लाल और बैंगनी रंग में ही प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। ये सबसे बहुत ही महत्वपूर्ण नोट्स है, आप इसे सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा क्योंकि इन्हीं चीज़ों को पढ़ने के लिए आपको पाँच पाँच दस दस किताबें पढ़नी पड़ेगी जो आपको एक ही जगह मिल जा रहा है और संपूर्ण सिलेबस हम आपको उपलब्ध करा देंगे जो नए पैटर्न पर है, क्योंकि परीक्षा में इसी तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं। आगे देखते हैं हम लोग कि प्रकाश संश्लेषण क्रिया सर्वाधिक लाल रंग में होती है। ध्यान दीजिएगा, प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया होती है वो सबसे ज्यादा लाल रंग में होती है, जबकि जो सबसे कम होती है वो किस रंग में होती है, बैंगनी रंग में होती है। मतलब हम ये कह सकते हैं कि प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया होती है सर्वाधिक लाल कलर में होती है और जो सबसे कम होती है वो किस कलर में, बैंगनी कलर में होती है। ठीक, कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। आगे देखते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सर्वाधिक 30 से 35 डिग्री सेल्सियस तापमान पर होती है। माने जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है वह 30 से 35 डिग्री टेम्परेचर पर या 30 से 35 डिग्री सेल्सियस तापमान पर ही होती है। तो प्रकाश संश्लेषण से हम लोगों ने अभी तक के कुल पाँच प्रकार के प्रश्न पढ़ लिया कि प्रकाश संश्लेषण के दौरान पेड़ पौधे कौन सी गैस लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ऑक्सीजन को मुक्त करते हैं, और प्रकाश संश्लेषण क्रिया लाल और बैंगनी रंग में होती है, सबसे ज़्यादा लाल कलर में होती है, सबसे कम बैंगनी कलर में होती है। इसे एकदम पूरी तरह से कंठस्थ कर लीजिएगा, पूरी तरह से आप याद कर लीजिएगा, क्योंकि परीक्षा में जब से ज़्यादा पूछे जाते हैं। फिर हमें जानते हैं पौधे जल तथा खनिजों का अधिग्रहण होता है जाइलम के द्वारा। किसके द्वारा होता है? जाइलम के द्वारा होता है। किसके द्वारा? जाइलम के द्वारा होता है। फिर हमें जानते हैं पौधों में भोजन का अधिग्रहण किसके द्वारा होता है? फ्लोएम द्वारा होता है। जल तथा खनिजों का ग्रहण जाइलम द्वारा होता है, जबकि भोजन का ग्रहण किसके द्वारा होता है? फ्लोएम के द्वारा होता है। ठीक, आगे देखते हैं हम लोग।
ठीक है, चलिए आगे देखते हैं हम लोग। यहाँ पे हम लोग को देखेंगे कि पौधे का रसोई घर कहा जाता है, तो पत्तियों को पौधों का रसोई घर कहा जाता है। पौधों का रसोई घर किसे कहते हैं? पत्तियों को कहा जाता है। फिर आगे हम लोग देखते हैं कि पौधे का सबसे आकर्षक जो भाग होता है वो पुष्प होता है। जो पौधों का सबसे आकर्षक भाग होता है वो क्या होता है? पुष्प या फूल होता है। लौंग प्राप्त किया जाता है, पूछा प्रश्न है, पौधों की कली से, माने किसके कली से? लौंग जो हमें प्राप्त होता है वो किससे? कली से प्राप्त होता है। आगे देखेंगे, केसर भारत में पाया जाता है। केसर भारत के जम्मू एंड कश्मीर में पाया जाता है। कहाँ पाया जाता है? जम्मू एंड कश्मीर में केसर पाया जाता है भारत में। पत्तियों का रंग हरा होता है, क्लोरोफिल या पर्णहरिम के कारण पत्तियों का रंग हरा होता है। ठीक है, इसकी स्क्रीनशॉट भी रखते जाइएगा आप। पत्तियों का रंग पीला होता है, कैरोटीन के कारण पत्तियों का रंग कैसा होता है? पीला होता है। किसके कारण? कैरोटीन के कारण पत्तियों का रंग क्या होता है? पीला होता है। ठीक, आगे देखते हैं, पर्यावरण का मित्र है। पर्यावरण का मित्र वृक्ष कौन कौन से, ये परीक्षा में पूछा जा चुका है। पीपल, नीम, तुलसी, बरगद, ये सभी पेड़ जो है ये क्या है? पीपल, नीम, तुलसी, बरगद, ये सभी पर्यावरण के मित्र हैं। क्या है? पर्यावरण के मित्र के रूप में काम करते हैं। इस प्रकार आज हम लोगों ने प्रथम पेज में आने वाले सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों को पढ़ लिया। आप इस वीडियो को पूरी तरह से तैयार कर लीजिएगा और अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा। ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करने के लिए आप DurgeshSir आ, आ, दिए गए नंबर पे आप कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। साथ ही साथ टेलीग्राम ऐप पे जुड़ने के लिए DurgeshSir बिना स्पेस दिए DurgeshSir सर्च करके टेलीग्राम सर्च करके E-Learning With Durgesh Sir जुड़ सकते हैं, जहाँ पे सभी study material, notes, PDF, practice set सभी चीज़ें आपको उपलब्ध हो जाएगी। यह वीडियो आपके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी। यह हम प्रथम पेज को पढ़ाया, एक एक करके हम अलग अलग पेजों को पढ़ लेंगे जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज हम आपके साथ लेकर आएंगे। और आप अगर ऑफलाइन क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं या नोट्स स्वयं आके लेना चाहते हैं, उसके लिए आप दिए गए नंबर पर जुड़कर कॉल कर सकते हैं। यह हमारी संस्था जौनपुर में टीडी कॉलेज गेट के पास अनुपम रेस्टोरेंट के बगल में चलती है और प्रदेश में कहीं भी आप अपने घर स्पीड पोस्ट नोट्स मंगा सकते हैं। हमारी ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करने के लिए दिए गए नंबर पर कॉल करके आप ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। इसी के साथ आप सभी साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा क्योंकि यहाँ से जो प्रश्न है आपको हमने बताए हैं वे सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज है और इसे एक बार तैयार कर लीजिएगा। बाकी इसी के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।